साथियों, एक गाना था बहुत पुराना, उसमें कहते हैं कि आने से उनके आए बहार और जाने से उनके जाए बहार। वो कौन लोग हैं, वो ऐसी क्या परिस्थिति है जिसकी वजह से बहार आती है और चली जाती है। साथियों, बहुत बार हम ये सोचते हैं कि अचानक हमारे घर में सब कुछ ठीक चल रहा था, बड़े मधुर संबंध थे, आपस में बड़ी मीठी मीठी बातें करते थे, ज़बरदस्त माहौल था, लेकिन ऐसा लगा कि पता नहीं पिछले दो चार दिन से, एक हफ्ते से, दस दिन से हमारे घर में कुछ नेगेटिविटी क्रिएट हो गई है। कारण नहीं पता चल रहा है, कुछ भी चेंज नहीं किया, ना घर बदला, ना सोफा बदला, ना कुछ और चेंज किया, ना बनाया, ना हटाया, ना तोड़ा, ना कुछ किया, फिर ऐसा क्यों हुआ? आइए आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे इस छोटे से वीडियो में, आपके लिए बहुत यूजफुल बनने वाला है। साथियों, बहुत बार ऐसा फील होता है हमें कि हमारे घर में अचानक कहीं से नेगेटिविटी आ गई है। नेगेटिविटी जो वर्ड है ये बहुत पहले लोग जानते नहीं थे, लेकिन जब से वास्तु के बारे में आपने जो है चैनल देखने शुरू किए, वीडियो देखी, टीवी पर आपने प्रोग्राम देखे, तब के बाद आपको पता चलना शुरू हुआ कि नेगेटिविटी भी कोई चीज़ होती है। लेकिन नेगेटिविटी कहाँ से आती है? कारण तो बहुत से होते हैं, लेकिन बहुत बड़ा कारण नेगेटिविटी का घर में टेंशन, डिप्रेशन पैदा होने का, आपस में जो है एक दूसरे के प्रति खिंचाव, कोई बात करना पसंद नहीं करता, छोटी छोटी बातों में भड़क जाते हैं लोग। तो इसके पीछे के कारण के बारे में आज हम चर्चा करेंगे इसी वीडियो में। नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज और आज आपके लिए लाया हूं एक बहुत अच्छा टॉपिक जो कि आपके घर में शांति बनाए रखने के लिए, टेंशन खत्म करने के लिए बहुत ज़रूरी है। साथियों, समस्याएं तो आती रहती हैं, कभी पैसे की समस्या, कभी हेल्थ की समस्या, कभी पड़ोसी की समस्या, कभी लीगल समस्या आती है, तरह तरह की समस्याएं। जीवन जो है हमारा बहुत उलझी पहेली है, इसे कोई समझ नहीं पाया। हम वास्तु वाले अपना दावा करते हैं, ज्योतिष वाले अपना दावा करते हैं, तंत्र मंत्र वाले अपनी बातें करते हैं कि हम जीवन बदल देंगे, लेकिन ये जीवन है क्या, इसको समझना बहुत मुश्किल है। कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि अदृश्य होती हैं, हमारे घर में बाहर से अंदर आ जाती हैं, या तो अपने आप आती हैं या फिर कोई साथ में लेकर आता है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अचानक नेगेटिव फीलिंग कैसे आनी शुरू हो जाती है और क्या कारण हो सकता है। कारण तो बहुत, लेकिन एक बहुत बड़ा कारण मैं आपसे शेयर करने वाला हूं। और हाँ, याद आया, अगर आपको लगता है कि हाँ ये चैनल तो बहुत ज़बरदस्त है भारद्वाज जी का, इनका समझाने का तरीका, बोलने का तरीका बहुत कॉन्फिडेंट है, तो मेरे चैनल को आज और अभी इसी समय सबसे पहले कर लेना सब्सक्राइब, कहीं भूल मत जाना, क्योंकि हो सकता है ये चैनल आपकी ज़िंदगी को बदल दे, अच्छी ज़िंदगी आपकी आ सकती है। देखिए हुआ क्या, नेगेटिविटी कहाँ से आई? कोई लोग आए। बहुत बार हम ये कहते हैं, लोग हमसे पूछते हैं कि सर वो आदमी गंदा, वो आदमी नेगेटिव, वो आदमी ऐसा, कुछ नहीं, कोई ना ना बुरा ना अच्छा। होता क्या है कि हर किसी के साथ में अपनी अपनी जो है एक ऊर्जा चलती है। जब हम कहीं ट्रैवल करते हैं, चलते हैं, तो हमें एक ऊर्जा हमारे साथ चलती है। आपने देखा कि पब्लिक प्लेस में कभी रोड पे चले जा रहे हैं, कहीं पर मेले में जा रहे हैं या कहीं और घूम रहे हैं, आपके बराबर से कोई एक ऐसा आदमी निकल जाता है, निकलने के बाद में आपको अच्छा नहीं लगता उसका निकलना।
होता क्या है कि हर किसी का अपना अपना ऑरा, अपनी अपनी ऊर्जाएं, और बहुत बार क्या होता है कि हमारे घर में ऐसे मेहमान भी आ जाते हैं। जब गेस्ट हमारे घर में आते हैं तो वो अपने साथ अपना ऑरा लेकर आते हैं। बहुत बार उनका ह्यूमन ऑरा होता है और बहुत बार उनके पास जो सामान होता है, जो अपने साथ में वो जो बुके लेकर आए हैं, उनका जो पर्स है, उनका जो सामान है, अटैची, ब्रीफकेस, जो कुछ भी सामान साथ में लेकर आए हैं, उसमें भी कभी-कभी कोई नेगेटिविटी हो सकती है। अब क्या होता है कि मेहमान आए, गेस्ट आए, आने के बाद में जो है गए, एक दिन, दो दिन, चार दिन रुके, उसके बाद चले गए। बहुत बार तो हमसे मिलने के लिए कोई व्यक्ति आया, थोड़ी देर के लिए आया, 10 मिनट की, 15 मिनट के लिए बैठा हमारे सोफे, उसके बाद चला गया। और उसके जाने के बाद घर में टेंशन, बहसबाजी शुरू, झगड़ा शुरू, आपस में एक दूसरे के जो है लगता है जैसे पता नहीं क्या हो गया, काट करना शुरू कर दिया, किसी की बात को समझने की कोशिश नहीं करते और हर कोई अपनी जो है टांग ऊपर रखता है और दूसरे को दिखाता नीचा, कल तक तो ठीक था यार, ये क्या हो गया अचानक। कारण हो सकता है कि कोई ऐसी नेगेटिविटी घर में अचानक आ गई है। और मैं बताऊंगा, अभी तो आपको बता रहा हूं कि कारण क्या हो सकते हैं, अभी आपको बताऊंगा इसी वीडियो में आखिर में कि इसको ठीक करने का तरीका क्या है। साथियों 10-20 रुपए में इसको ठीक कर सकते हैं, ज़्यादा खर्चा नहीं पड़ा करता, बड़ी बड़ी रेमेडी नहीं करनी पड़ती। और मैं आपसे बहुत बार कहता हूं, वास्तु दोष को दूर करने के लिए कोई बहुत बड़े बड़े खर्चे नहीं करने पड़ते, तंत्र मंत्र यंत्र नहीं लेने पड़ते, महंगा सामान भी मार्केट से लेना नहीं पड़ता। अब देखिए टेंशन, टेंशन का एक शुरुआत ये भी हो सकती है कि घर में कोई पेपर आया, कोई लेटर आया, या कोई मार्कशीट किसी बच्चे की देखिए, उसके बाद में टेंशन शुरू हो गई। कल तक बिल्कुल ठीक था, हो गई टेंशन, चिंता में डाल दिया हर किसी को। ये ये वो परिवार है जिसमें कि दो दिन पहले बिल्कुल ठीक था और अचानक से गड़बड़ हुई। मेहमान के आने के बाद, खास तरीके से गेस्ट के आने के बाद में, और उसी की बातों को लेकर या और किसी बात को लेकर आपस में जो है तनातनी शुरू हो गई, बहसबाजी शुरू हो गई, एक का मुंह उधर, एक का मुंह इधर, वो दोनों का हो गया 36 का आंकड़ा। 36 का आंकड़ा सुना आपने? 36 जब हिंदी में लिखते हैं, 3 ऐसे होता है, 6 ऐसा होता है, दोनों के दोनों कमर से कमर मिलाकर बैठे होते हैं, जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हैं इस स्क्रीन के ऊपर ये दोनों 36 के आंकड़े में। अब इसको ठीक करने का तरीका बड़ा आसान, मैंने आपसे कहा था कि 10-20 रुपए में ठीक कर लेते हैं। आपने क्या करना, लगभग 50 ग्राम से 100 ग्राम के बीच में आपने जो है वो सरसों लेनी, पीली सरसों आपके घर में होती है। और कैसे यूज करनी है, आपके घर में 3 लोग आए, 4 लोग आए, 2 आए, जो भी मेहमान आपके घर में आए, 10 मिनट के लिए आए या 2 घंटे के लिए आए, 4 घंटे आए, बैठ के गए। उसके बाद मैं आपको एक बहुत अच्छा तरीका बता रहा हूं आपको ऑकल्ट साइंसेस के बारे में, मैं साथ में ट्रेनिंग भी देता रहता हूं आपको। आपने क्या करना है कि जैसे 4 लोग अपने अपने सीट पर बैठे थे, अपने सोफे पर बैठे थे या बेड पर बैठे थे, जहां पर भी सोए थे, आपने क्या करना है, किसी भी समय अपने हल्के मूड में आपने उसकी सीट के ऊपर बैठना है 5-7 मिनट के लिए, फिर सेकंड सीट को ट्राई करना है, थर्ड को ट्राई करना है या ऐसे बेड को ट्राई करना। आराम से वहां पर बैठो 2-4 मिनट के लिए, कुछ भी सोचो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, अच्छी बातें सोचो और देखो कैसा फील हो रहा है। जब वहां पर बैठेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई एक सीट या एक चेयर या एक टेबल आपको जो है थोड़ी सी हैवी महसूस होगी, जहां पर कि आपको थोड़ा सा भारीपन महसूस होगा। बहुत आसान तरीका है साथियों, महिलाएं इसको बहुत जल्दी सेंस कर लेती हैं, छोटे बच्चे भी सेंस कर लेते हैं, हम लोग भी कर लेते हैं। हम तो खैर कंसल्टेंट है वास्तु की दुनिया में, हम तो बहुत जल्दी नेगेटिविटी पॉजिटिविटी को सेंस करते हैं। जहां पर आपको लगता है कि यहां पर टेंशन रही है, यहां पर बैठने वाले से कुछ नेगेटिविटी पैदा हुई, उसके सामान से, उसके कपड़ों से, या जो सामान उसके पास चीज थी, या खुद उससे हो सकती है, क्योंकि ऑरा बहुत बार मैच नहीं करता। मैंने कहा इंसान कभी बुरे नहीं हुआ करते। तब क्या करना है आपने, आपने थोड़ी सी पीली सरसों उसकी उस जगह पर जहां बैठा था वहां पर आपने थोड़ी सी रख देनी है, किसी भी शीशे की प्लेट में रख देनी है, वहां पर उसके पास पड़ी रहेगी। और रात को सोने से पहले अगर हो तो थोड़ी सी सरसों जो है वहां पर उस जगह पर बिखेर दें जहां पर कि वो बैठा हुआ था। सुबह को उठकर उसको जो है उठा के उसे कूड़े में डाल देंगे, हटा देंगे उसको पीली सरसों को, या प्रवाह कर देंगे, और जो कटोरी में उसको भी प्रवाह कर देंगे, उसको हटा देंगे। ऐसा सिर्फ आपने एक दिन करना या दो दिन करना, तीन दिन करते हैं तो वहाँ की जो नेगेटिविटी पूरी तरह से हट जाती है। और हाँ, अगर वहाँ पे सुबह के समय आप नमक का पोछा लगाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। थोड़ा सा आपके घर में कोई ना कोई आपने रूम स्प्रे यूज़ करते होंगे ज़रूर अपने घर के अंदर, तो आपने सुना होगा चंदन, जैसे कहते हैं सैंडलवुड, उसका थोड़ा सा अगर वहाँ पे आप दो चार शॉट्स मार देते हैं तो वो नेगेटिविटी जो उस व्यक्ति के साथ आई थी, किसी भी कारण से आई थी, उसके सामान के साथ थी, पेन के साथ थी, कपड़ों के साथ थी, या उसके खुद के साथ आई थी, वो ऑरा वहाँ पर तुरंत फिर से वही री एस्टैब्लिश हो जाएगा जो कि उसके आने से चार दिन पहले था। मैंने कहा इंसान बुरे नहीं हुआ करते, कभी कभी उसके साथ में कोई चीज़ें नेगेटिव आ जाती हैं। छोटा सा एक्सपेरिमेंट आपके बहुत काम आएगा। ऐसे होते हैं मेरे वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो उसको लाइक करना मत भूलना, और हाँ, शेयर करना सोशल मीडिया पर। और आपने इस चैनल को तो कर लिया होगा सब्सक्राइब। मैंने आपसे पहले ही कहा था कि इसमें बड़ी काम की बातें होती है, कोई महंगे महंगे इसमें इलाज नहीं होते, छोटी छोटी चुटकियां बजाकर आप ठीक कर लेते हैं अपने घर के वास्तु दोष को। ये भी एक बहुत बड़ा वास्तु दोष होता है जो कि घर में टेंशन डिप्रेशन को लाता है, और घर में हमेशा खुशियां होनी चाहिए, घर में कभी भी टेंशन नहीं रहनी चाहिए। बन जाए आपका परिवार फिर से ऐसा जो पहली स्लाइड देखी थी, उस पहली स्लाइड में और इसमें जो आप अंतर देख रहे हैं, ये देखिए, हैप्पी फैमिली आपकी बन जाए, यही मेरी कामना है। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करता हूं, तब तक के लिए thank you and good bye.